आज 5 अगस्त है। आपको पता है हर सोसाइटी में हर जहाँ कोई हादिसा किसी दिन हुआ होता है वो उस दिन को याद रखा जाता है। अगर कोई खुशी हुई होती है तो खुशी के तौर पे उसे मनाया जा रहा है, और अगर कोई अमवात हुई होती है या कोई हादिसा हुआ होता है उसको उसके लिए। हमारे लिए 5 अगस्त 2019 एक काला दिन था। हम आज भी मानते हैं वो काला दिन था। क्यों? दिन के उजाले में हमारी रियासत जो 200 साल पुरानी रियासत थी उसको ख़त्म किया गया, हमारी शनाख्त को ख़त्म किया गया। तो इसलिए मैंने समझा कि मैं अपने लोगों में आके बात करूं, लोगों से अपना दिल हल्का करूं, और मैंने लोगों से खुल के बात की। आप लोगों ने सुना ही होगा, मुझे नहीं लगता है मैंने अपने दिल के किसी गोशे में कुछ भी छुपाया जो मुझे दर्द था। क्यों मैंने कहा मुझे एक साल और निकालना है शायद इस दर्द के साथ।
आपने जीएसटी का भी जिक्र किया, आपने बाकी चीज़ों का भी जिक्र किया जिन्होंने खोखला किया था इस कानून को। जरा
मैंने मेरे भाई एक्चुअली मैं किसी पे ब्लेम नहीं करना चाहता हूँ, और मैं इस आज 5 अगस्त 2023 को उन लोगों से कहना चाहता हूँ कि बहुत लूट लिया, बहुत लूट लिया, अब भूल जाएं। मैं आपको नहीं कहूँगा, आप मुझको ना कहें। हम सब ये कोशिश करें कि इन लोगों को आगे सुकून दे दें, आगे के लिए हम इनको फिर कोई ड्रामाबाजी ना कहें।
ड्रामाबाजी से मतलब
मैं जी जो ड्रामाबाजी हम आज भी ड्रामाबाजी लोगों को करते हैं, हम कौन होते हैं 370 35 ये लाने वाले?
ड्रामाबाजी।
सुप्रीम कोर्ट है देने वाला। ये गलत बात है। कोई कहेगा आपको कि हम लाएंगे, Altaf Bukhari बोलेगा बेईमानी बोलता है फिर जो भी पार्टी। हाँ ठीक है, आपने वकील लगाया, अच्छा किया भाई, जिसने वकील लगाए वकीलों ने अच्छा किया, उन वकील अच्छा काम कर रहे हैं जिस जमात के भी हो। तो इसमें क्या हम कौन सी अपनी मरहूनी मेहनत अपनी कौम को रखना चाहते हैं? उसी कौम को जिसने आपको 60 साल के लिए इक़्तिदार एक ख़ानदान को दिया, दूसरे ख़ानदान को 18 साल के लिए हुकूमत दे दी। आपको तो उम्र भर उनके ही मरहून मेहनत रहना चाहिए।
सर, ये ऐसे ऐसे स्टेटमेंट को कैसे देख रहे हैं आप? 70 साल के बाद भी आज कश्मीरी जो है india के नागरिक नहीं कहलाए जा रहे हैं। जिस तरह से अभी आपने कहा कि कबाइलों को हमने यहाँ से पीछे धकेल दिया, यानी कि आज भी प्रूव करना पड़ता है Kashmir is not Indian.
देखो अगर नहीं, मैं आपको बताऊं, अगर इन लोगों ने हमारी शनाख्त को शकावर नहीं किया होता तो इन लोगों की वजह से हमारी शनाख्त शकावर हुई।
तो इस स्टेटमेंट को कैसे देखते हैं आप?
जब ये इक़्तिदार में होते हैं तब ये पूरे हिंदुस्तानी होते थे, जब ये इक़्तिदार से निकलते थे फिर हिंदुस्तान बुरा हो जाता था। कोई लीडर जो करता है कौम वही सीखती है। इन्होंने शकावर बनाया हमें, जो लीडरान यहाँ थे उन्होंने शकावर बनाया। आज जो हम कोशिश करते हैं, मुझे पता है आज भी लोगों को अच्छा नहीं लगता जब मैं कहता हूँ हमारा मुकद्दर हिंदुस्तान के साथ है, सच है, नहीं अच्छा लगे क्या होगा, वोट नहीं देंगे, घर बैठेंगे, फिर क्या होगा।
हाँ, हमारा ज़िंदगी और मौत तो यही नहीं ना है कि इक़्तिदार मिलेगा या नहीं। उनको भी मैं कहता हूँ आपकी ज़िंदगी और मौत यही नहीं है, सच बोलो।
आज अगर देखेंगे तो कहीं एक पॉलिटिकल लीडर्स ने ये ब्लेम किया है कि यहाँ पर डेमोक्रेसी खाली बीजेपी के लिए है। उन्होंने यहाँ पर सेलिब्रेशंस की, लेकिन बाकी जो अदर लीडर्स हैं उनको डिटेन या अरेस्ट किया गया है। How do you take this statement sir?
देखिए, मैं बताता हूँ, बड़ी वसूख से बताता हूँ। हमने भी मीटिंग की, ठीक है, शायद जिसको करने का मन होता है, हमने, आपने देखा दरवाज़ा बंद था जब तक मैं आया, क्यों बाहर शायद इजाज़त नहीं थी मीटिंग करने की, तो हमने आप भी ये हुए होंगे, लेकिन बात करनी थी ना, अपने लोगों से बात करनी थी। सुना ये छना सूरिम मनावान, सूरिम क्या मनावान या त्रेम क्या मनावान, सारी वो दुख कम हो जाए। मैं आके अपने लोगों के साथ इस 5 अगस्त का दुख बांटने के लिए आया और मैंने बात दिल की की, वही बात। तो जिसको करना है वो अपने घर में भी बैठ के कर सकता है, उसके लिए थोड़ा ही फिर कोई है कि नहीं जी हमें बाहर नहीं जाने दिया। करना था, मैंने नहीं किया, ये आपको नहीं लगता मैंने घर में किया, वरना
1.5 सालों से आप भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि रिलीजियस लीडर्स को रिलीज करने की जरूरत है, नहीं कर रहे हैं।
देखो मैं तो तब तक करता रहूँगा जब तक वो रिलीज़ होंगे। क्यों, मैं किसी को खुश करने के लिए नहीं करता हूँ। ये मेरा ईमान है कि जब तक हमारे मजहबी लीडर रहा नहीं होंगे, जब तक हमारे मजहबी लीडरों को दीन की खिदमत करने की इजाज़त नहीं होगी, ये माशरा ठीक नहीं होगा।
आपने जमात इस्लामी का भी जिक्र किया,
हाँ, मैंने बिल्कुल किया। उन पर एज पॉलिटिकल पार्टी बैन हो सकता है, लेकिन कुरान पढ़ाने पे बैन नहीं है। मुझे नहीं लगता है इस मुल्क में किसी ने कुरान पढ़ाने पे बैन किया, किसी ने दीनियात पे बैन किया। मैं तो सब के लिए, मैं तो अहले हदीस के लिए कहता हूँ, मैं तो मौलाना दाऊदी साहब के लिए कहता हूँ, मैं तो मौलाना वीरी साहब के, मौलाना मंजूर साहब के लिए कहता हूँ, मैं तो सब के लिए कहता हूँ। उनके बिना हम क्या हैं? चिराग के बिना रोशनी कहाँ आ सकती है? ये चिराग हैं हमारे मौलाना फारूक साहब। मैं तो सबके लिए कहता हूँ। अब भाई मेरी बिसात इतनी है, मेरी इतनी बिसात नहीं है कि मैं रहा करूँ, लेकिन जिनकी बिसात जिस वक्त थी रहा करने की, उन लोगों ने उनको उस वक्त भी बांध रखा।
आपने पाकिस्तान का भी जिक्र किया कि हमारी किस्मत अब india से जुड़ी है, पाकिस्तान से कुछ नहीं मिलेगा।
नहीं, मैं तो हमेशा कहता हूँ, देखिए हमारी किस्मत 47 से हिंदुस्तान के साथ जुड़ी है। ठीक है, मुझे दिल में ये होगा कि अल्लाह उनको सलामत रखे, वो मैं तो दुआ करता हूँ, हमेशा ही करूँगा। वो तो इंसानियत के लिए हम दुआ करते हैं। हम जब देखते हैं बाढ़ आ गई युगांडा में, हम उस पर भी रोते हैं। ये तो इंसानी फितरत है। तो बाकी हमें क्या देगा पाकिस्तान? वो अपने लोगों का करे ना, हमें उनसे कुछ लेना देना नहीं है। हमें जो कुछ मिलेगा Delhi से मिलेगा। और मैं वही लोगों को समझा रहा था और आप लोगों को भी समझाता हूँ कि देखिए सच यही है कि हमें खुद अपनी जंग लड़नी है, अपने हकूक़ की जंग खुद से लड़नी है। और इसके लिए कोई ये नहीं है कि हमें पत्थर उठाने हैं या हमें डंडा उठाना है। हम प्यार से भी बात कर सकते हैं और एक दिन नहीं सुनेंगे, दूसरे दिन नहीं सुनेंगे, तीसरे दिन नहीं सुनेंगे, सुनेंगे ज़रूर। प्यार से जो बात सुनाई जाएगी, की जाएगी, उसमें ज़्यादा फ़ायदा है बनस्बत इससे जो हम ये करेंगे। और मैं मुबारकबाद देता हूँ अपने Jammu Kashmir के लोगों को जिन्होंने 2019 से आज तक अपना सब्र का पैमाना लबरेज़ नहीं होने दिया और जिस तरह से वो बिहेव कर रहे हैं, अमन को चांस दे रहे हैं, Delhi की आंखें भी खुल गई जानी चाहिए। उनको भी ये समझ लेना चाहिए कि ये लोगों के पासपोर्ट बंद करने से, लोगों को क्लियरेंस बंद करने से, लोगों को, बच्चों को जेलों में बंद करने से कुछ नहीं निकलना है। They have to decide whether they want to own us or not. It can not be कि हम कहें हिंदुस्तान हिंदुस्तान और वो हमें कहें ये हमारे हैं ही नहीं। ऐसा बहुत देर तक नहीं चलेगा। They will have to own us and be clear on it कि हम उतने ही हुकूक वाले हिंदुस्तानी शहरी हैं जितना कोई और है।
Thank you.